Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. तो आज हम आपको नीला इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड पे शेयर एनालिसिस बताने वाले हैं। साथ ही में आपको ये भी बताएंगे कि आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा एंड साथ ही में हिट द बेल आइकन। सबसे पहले हम आपको बताएंगे कंपनी काम क्या करती है, उसके कॉम्पिटिटर्स कौन-कौन हैं, शेयर प्राइस चार्ट बताएंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न बताएंगे एंड क्वार्टरली रिजल्ट्स का एनालिसिस करेंगे, लाइक पास्ट ईयर्स में कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है और अभी कैसा कर रही है। So let's begin. Nila Infrastructure is engaged in the business of construction of buildings carried out on own account basis और ऑन अ फी और कॉन्ट्रैक्ट बेसिस। तो यहाँ पर बहुत शॉर्ट में लिखा हुआ है, बट नीला इंफ्रास्ट्रक्चर अभी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही है। मतलब अगर आप देखेंगे तो ये अर्बन एरियाज़ में भी मतलब, अ, इसकी जो फैसिलिटी है वो ये प्रोवाइड कर रही है। और ये सिर्फ बिल्डिंग्स ही नहीं, साथ ही में मतलब अगर आप देखेंगे तो पोर्ट्स हो गया तो वो भी इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब उसमें भी ये काम करती है। उसके बाद बस स्टेशन हो गया, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पर ये अपनी फैसिलिटी प्रोवाइड करती है। अगर हम इसका मार्केट कैप देखेंगे तो 198 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। तो है तो ये स्मॉल कैप कंपनी जिसका स्टॉक प्राइस टू अर्निंग नहीं दिया हुआ है, it means ये कंपनी लॉस में है। इसका आरओसी काफ़ी कम है, मतलब कैपिटल को अच्छे से एफिशिएंटली यूज़ करके रिटर्न नहीं दे, दे पा रहे। 6.23% का ही रिटर्न है। रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पर नेगेटिव में है। बुक वैल्यूज़ की 3.38 और करंट प्राइसेस की 5.08। और debt to equity, I mean debt अगर हम देखेंगे तो 108 करोड़ का इसका डेट है। तो फंडामेंटली अभी इतनी अच्छी नहीं लग रही है, क्योंकि जिस तरह से मतलब अभी कंपनी ने लॉस भी किया है, कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स थोड़े नीचे आए हैं, तो उस रीज़न से यहाँ पर फंडामेंटली अभी स्टेबल अच्छी नहीं लग रही है। फाइनेंशियल ट्रेंड अगर हम देखेंगे तो 2019 में यहाँ पर कंपनी का रेवेन्यू 220 करोड़ का था। 2020 में कंपनी का रेवेन्यू यहाँ पर 255 करोड़ का था। अगर आप इसके पास्ट ईयर्स देखेंगे ना तो हर साल कंपनी का रेवेन्यू बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है टिल 2020 तक। अगर आप 2012 से भी देखते हैं तो हर साल कंपनी का रेवेन्यू का नंबर बढ़ रहा है, बट जिस हिसाब से रेवेन्यू का नंबर बढ़ रहा है ना उसके सामने आपको प्रॉफिटेबिलिटी उतनी बढ़ते हुए नज़र नहीं आएगी।
ओके, तो ये एक कंपनी का ड्रॉबैक है कि जिस हिसाब से रेवेन्यू बढ़ रहा है उस हिसाब से यहाँ पर प्रॉफिट्स इतने ज़्यादा नहीं बढ़ रहे हैं, प्रॉफिट्स वहीं पे कंसोलिडेट कर रहे हैं। लाइक जब 96 करोड़ का रेवेन्यू किया तब भी कंपनी 15 से 20 करोड़ का करती थी, और अभी जब 255 करोड़ का रेवेन्यू कर रही है अभी भी कंपनी सोलह साढ़े सोलह करोड़ का प्रॉफिट कर रही है। 2021 में कंपनी का जो रेवेन्यू था वो 105 करोड़ का था, 2022 में 94 करोड़ का रेवेन्यू था। तो यहाँ पर दो साल से कंपनी का जो रेवेन्यू है वो डिक्रीज हो रहा है। 2021 में हालांकि कंपनी ने लॉस भी बुक किया था, जैसे कि जून में और कोरोना के बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट्स थे, तो उस रीज़न से कंपनी का रेवेन्यू बहुत ज़्यादा नीचे आया और कंपनी ने लॉस भी बुक किया है। 2022 में यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट आया है और हालांकि रेवेन्यू अभी भी डिक्रीज़ हो रहा है, मतलब ऐसे कोई चांसेस नहीं दिख रहे कि 2022 में थोड़ी सी भी रिकवरी यहाँ पर नज़र नहीं आ रही है। हालांकि अभी इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर बूम कर रहा है, थोड़ा-थोड़ा फिर से रिकवर कर रहा है, तो अगर ये कंपनी भी उस चीज़ को कैचअप करती है then it's fine, पर अगर नहीं कर पाती है तो यहाँ पर, अ, जो शेयर प्राइस है वो और भी नीचे जा, जाता हुआ नज़र आ सकता है। क्वार्टरली रिजल्ट्स वही है कि पहले जो कंपनी 52, 50 करोड़, 53 करोड़, 82 करोड़, 57 करोड़ का रेवेन्यू करती थी, वो 23 करोड़, 29 करोड़, 37 करोड़ पे आ गए और अभी वो 24 करोड़, 23 करोड़, 14 करोड़, 20 करोड़ का रेवेन्यू कर रही है। हालांकि वो मार्च में धीरे धीरे रिकवर की हुई थी, सितंबर, दिसंबर, मार्च, लेकिन फिर से कंपनी का रेवेन्यू यहाँ पर कंसोलिडेट करता हुआ नजर आ रहा है। सितंबर, दिसंबर, मार्च और 2022 में कंपनी का रेवेन्यू नहीं बढ़ा है, तो ये एक बड़ा नेगेटिव पॉइंट है इस कंपनी के लिए। यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, जैसे कि अभी तो कंपनी लॉस में है और पहले कंपनी 15%, 13%, हालांकि इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अच्छा है बट कभी-कभी ये लॉस कर देते थे, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अच्छा है बट फिर भी जो बाकी कंपनी के एक्सपेंस वगैरह जॉइंट होके कंपनी उतना ही प्रॉफिट कर पाती थी, ज़्यादा प्रॉफिट कंपनी से नहीं हो पाता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पर चार इन्वेस्टर्स है, जैसे कि डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स थे अब नहीं है। यहाँ पर प्रमोटर 61.90 से 61.90 है, फॉरेन इन्वेस्टर्स 5.67 से 5.69, देन 5.67 और अभी फिर से 5.69। तो फॉरेन इन्वेस्टर्स यहाँ पर अपना थोड़ा सा स्टेक निकालते हैं फिर से डालते हैं, बट एक छोटी सी कंपनी और उसमें फॉरेन इन्वेस्टर्स है, ये ही एक बड़ी बात है। डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स के पास अभी हाल फिलहाल कुछ भी नहीं है। पब्लिक 30.57 से अभी 32.40% का स्टेक इनके पास है। तो यहाँ पर तीन इन्वेस्टर्स है, प्रमोटर्स है, फॉरेन इन्वेस्टर्स एंड रिटेलर्स है। कॉम्पिटिटर्स अगर हम देखें कंस्ट्रक्शन में तो माइक्रोटेक डेवलपर है, national standard, then K N R construction, rail Vikas, Mahindra life, P N C Infratech, Infratech, H G infra engineering and Nila infrastructure.
तो ये सब इसके कॉम्पिटिटर्स है, जहाँ पर ये मतलब स्मॉल कैप कंपनीज है, तो यहाँ पर आप इनको कंपेयर कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कौन से पी पे ट्रेड कर रहा है, देन क्वार्टरली वाइज रिजल्ट्स कैसे कंपनी के इंक्रीज हो रहे हैं, सेल्स कितना बढ़ रहा है, तो यहाँ पर आप कंपेयर कर सकते हो। अगर एट लास्ट हम बात करें शेयर प्राइस की, तो करंटली फाइव ईयर हाई है इसका। करंटली फाइव पॉइंट जीरो फाइव पे ट्रेड कर रहा था फ्राइडे के दिन, और हाई है इसका twenty three point fifty nine और three point eighty one percent ये फ्राइडे के दिन ये शेयर गिरा था। तो जिस हिसाब से जून आई मीन जून टू 2017-18 में जो इसका शेयर प्राइस है वो बढ़ा था, उसके बाद से इसका जो शेयर प्राइस है वो सिर्फ नीचे ही चल रहा है और अभी भी इसका जो शेयर प्राइस है वो नीचे ही चल रहा है। तो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव वालों को मैं नहीं बोलूँगी कि आप इस शेयर में निवेश करें, क्योंकि अभी भी इसका जो रेवेन्यू का जो दिक्कत है वो अगर ऐसे ही चलता रहा तो कोई मतलब नहीं है इस शेयर में निवेश करने का। इसका शेयर प्राइस यहीं पे घूमता रहेगा, ज़्यादा वॉलेटिलिटी आपको दिखेगी नहीं। और ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से अगर किसी को देखना है तो वो अपने हिसाब से ये शेयर में निवेश कर सकता है, तो वो अपने खुद के टारगेट्स बना के शेयर में निवेश कर सकता है। आई होप आपको नीला इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like and share and subscribe our channel. Thank you.